Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास 3rd की इंग्लिश की बुक Marigold से Unit 9। Unit 9 के अंदर आपके लिए एक पोएम है और पोएम के अलावा आपके लिए एक स्टोरी है। पोएम हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, I hope आपने वो वीडियो जरूर देखा होगा जिसका टाइटल है डोंट टेल। और इसके बाद जो नेक्स्ट हम लोग करने जा रहे हैं ये स्टोरी करने जा रहे हैं जिसका टाइटल है He is my brother. तो चैनल पर नहीं हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। FRIENDS@PREPARATION ये वाला चैनल और इसके साथ जो मेरे नाम से ही है MrKrishnaShah, ये दोनों चैनल आपको सब्सक्राइब कर ले रहे हैं। तो चलो अब स्टोरी पढ़ लेते हैं, स्टोरी में आखिर है क्या। तो जैसे आप ये पिक्चर देख रहे हो, पिक्चर से ये आपको क्लियर हो गया होगा कि इसके अंदर एक सिस्टर दिखाई दे रही है, एक लड़की दिखाई दे रही है और उसका एक छोटा भाई है यानी उसका ब्रदर दिखाई दे रहा है। और टाइटल भी कुछ इस तरह से है कि He is my brother. जैसे ये जो इसकी बड़ी बहन है, इसकी दीदी है, ये कह रही है कि He is my brother, कि ये कौन है, मेरा, मेरा भाई है। ठीक है, तो उसी के बारे में ये स्टोरी है। चलो वर्ड बाय वर्ड पढ़ लेते हैं। Once upon a time there was a small hill, a path went up the hill. कि एक समय की बात है कि भी एक जगह एक छोटा सा हिल था। ठीक है, जैसे आप ये पिक्चर देख रहे हो, ये हिली माउंटेन वाला एरिया दिख रहा है आपको, उसके अंदर ये बच्ची और इसका एक छोटा भाई आपको दिखाई दे जा रहा है। तो इसी के बारे में बताया जा रहा है कि एक छोटा सा हिल है यहाँ पे और उसके बारे में बताया जा रहा है कि a path went up the hill, और ये एक रास्ता है जो कि इस हिल यानी इस पहाड़ी के ऊपर की तरफ जा रहा है। If it went through thick and lovely woods of pine and fir tree, और ये जो रास्ता है, ये जो पाथ है, पाइन ट्री और पाइन ट्री के आसपास का और फिर ट्री जो होता है उस ट्री का रास्ता बना हुआ है, यानी कि रास्ते में आपको पाइन ट्री देखने को मिल जाएगा और इसके अलावा आपको फिर ट्री भी देखने को मिल जाएगा। यानी कि ऐसा माउंटेन है, ऐसा पहाड़ी है, ऐसा हिल है जहां रास्ते में हमें पेड़ पौधे भी दिखाई देखने को मिल जाते हैं। People often walked on it to the holy place, और जो लोग हैं जो इस रास्ते से अक्सर वॉक करके जाते हैं किसी होली प्लेस के लिए। जिस तरह से हम लोग टेम्पल वगैरह को क्या बोलते हैं, ये क्या है, होली प्लेस है। तो उसी तरह से इस माउंटेन एरिया से यानी हिली एरिया से लोग जाते हैं, ट्रेवल करते हैं और कहाँ जाते हैं, किसी, अ, होली प्लेस पे। होली प्लेस का मतलब होता है एक ऐसी जगह जहाँ पे लोग भगवान की आराधना करते हैं, पूजा पाठ करते हैं। ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो काइंड ऑफ टेम्पल है जहाँ पे लोग जाते हैं इस रास्ते से ट्रेवल करके। और रास्ते में हमें क्या देखने को मिलता है कि पाइन ट्री और फिर ट्री वगैरह देखने को मिल जाता है। तो वहीं से ये बच्ची और इसका जो छोटा भाई है, जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हो कि ये लोग ट्रेवल कर रहे हैं। One day when the sun shone high in the sky, many people were seen climbing up the hill. और एक दिन की बात है, जो सूरज है अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से आसमान के एकदम ऊपर ये चमक रहा था और कुछ लोग इस पहाड़ के ऊपर, यानी ये जो रास्ता आपको दिखाई दे रहा है, जो हिली एरिया दिखाई दे रहा है, इस हिल से क्लाइंब करके चढ़ के लोग जा रहे थे।
They they were climbing slowly and carefully, और वो लोग जो क्लाइंब कर रहे थे यानी चढ़ रहे थे, पहाड़ी पे जो चढ़ रहे थे, बहुत स्लोली, बहुत तेज नहीं जा रहे थे, बहुत स्लोली स्लोली यानी बहुत धीरे धीरे चढ़ रहे थे और केयरफुली, क्योंकि अगर भी अगर हम केयरफुली नहीं ट्रेवल करेंगे, केयरफुली नहीं क्लाइंब करेंगे तो ऐसा हो सकता है हम गिर सकते हैं और हमें चोट भी लग सकती है। तो इंजरी से बचने के लिए लोग बहुत स्लोली स्लोली यानी बहुत धीरे धीरे ट्रेवल कर रहे थे और साथ के साथ जब ध्यान रख से बिल्कुल केयर, केयरफुली वॉच करके एक एक चीज को देख के जा रहे थे, क्योंकि रास्ते में कहीं पे भी कोई पत्थर आ सकता है, कंकड़ आ सकता है, तो पैर में लग सकता है, चोट लग सकती है। यानी कि अव-, अ, इंजरी को अवॉइड करने के लिए लोग बहुत स्लोली और केयरफुली इस पाथ से जा रहे थे किसी होली प्लेस की तरफ, यानी कह सकते हो काइंड ऑफ टेम्पल जहां पे वो पूजा पाठ वगैरह करने के लिए जा रहे थे। A girl also climbed the hill with them, और एक लड़की है जो कि आप ये पिक्चर में देख रहे हो, ये भी उन सारे लोगों के बीच में उन सबके साथ आगे जा रही थी। हर नेम वाज मीना, और ये जो लड़की है इसका नाम क्या है, मीना नाम है। अभी तक तो हमने ब्रदर एंड सिस्टर बोल करके ये दोनों क्या है, भाई बहन है, इससे हमें पिक्चर देख के हमें क्लियर हो रहा है, लेकिन अब हमें इस लड़की का नाम भी पता चल चुका है और इसका नाम क्या है, मीना है। तो यहाँ मेंशन किया गया आपके लिए, a girl also climb the hill with them, यानी कि बहुत सारे लोग जो जा रहे थे उसके बीच में उन सबके साथ में ये लड़की भी जा रही थी जिसका नाम क्या है, मीना है। और कैसे पता लगा हमें, इस स्टोरी में मेंशन था और उससे हमें पता लग चुका है। मीना वाज 12 ईयर ओल्ड, और जो मीना है वो 12 ईयर ओल्ड है, यानी कि ये कितने साल की है, 12 साल की है, 12 ईयर ओल्ड आपके लिए मेंशन किया गया है स्टोरी के अंदर। ठीक है भाई, ये इंफॉर्मेशन भी हमें यहां से मिल गया। She carried a small boy on her back, और इसने एक छोटा सा बच्चा है, छोटा सा लड़का, इसने अपने बैक पर यानी अपने पीठ पे इसे कैरी किया हुआ था। यानी आप ये कह सकते हो जैसे हम हिंदी में बोलते हैं ना कि अपनी पिद-, अपनी पीठ पे बिठा रखा था, पद्दी पे बिठा रखा था, बोलते ना हम लोग इस तरह से। तो यानी कि आप ये कह सकते हो कि इसने अपनी पीठ पर एक छोटा सा लड़का अपने पीठ पे बिठा रखा था। ठीक है, जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं कि स्टोरी में होता क्या है। He was, he was 4 year old, और जो लड़का है, जो छोटा भाई है इसका जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ये कितने साल का है, ये 4 ईयर का है। यानी कि जो इसका भाई है वो तो 4 इयर्स ओल्ड है, और जो मीना की बात करें ये कितने ईयर की है, तो ये 12 ईयर ओल्ड इसका एज है। दोनों की एज के बारे में पता लग रहा है, यानी आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि ये जो लड़की है इसकी जो एज है ये 12 ईयर ओल्ड है, और ये जो लड़का है इसकी एज क्या है, 4 ईयर ओल्ड है। यानी कि आपको क्लियर पता लग रहा है कि ये जो लड़की है ये काफी एज है, इससे बड़ी है, हाँ, और ये जो लड़का है ये छोटा है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। His, his hair was curly, his eyes were, were black and face was as fresh as morning dew. अच्छा, अब इस बच्चे के बारे में बताया जा रहा है, ये जो बच्चा है इसकी जो हेयर, हेयर है वो करली है, करली यानी कि घुंघराले बाल है, जैसे आपने ये प्रीवियस पिक्चर भी देखा था, स्टार्टिंग में भी पिक्चर देखा था, ठीक है, इस वाले पिक्चर से, और उसके बाद ये वाला भी पिक्चर देखा जिसमें आपको क्लियर पता लग रहा है ये जो बॉय है इसके हेयर के बारे में आपको बताया गया कि इसके हेयर कैसे है, कर्ली हेयर है, यानी घुंघराले बाल है। और हेयर के बाद आपको इसके आईज के बारे में बताया जा रहा है कि जो इसकी आंखें हैं वो कैसी है, ब्लैक है, ठीक है, यानी कि ब्लैक कलर की तो इसकी आईज हो गई। हेयर कैसे है, कर्ली हेयर है। और फेस के बारे में बताया जा रहा है जैसे मॉर्निंग में सुबह के टाइम पे बिल्कुल फ्रेश ड्यू होता है, ठीक है, ओस की बूंदें होती है, सुबह सुबह एकदम ताजी ताजी दिखाई देती है, उसी टाइप से ये बच्चा दिख रहा है, बिल्कुल फ्रेश ताजा बच्चा दिखाई दे रहा है, यानी कि बहुत चार्मिंग लुक इस बच्चे का आ रहा है। ऐसा ये नरेट किया गया आपको इस स्टोरी के अंदर कि भाई हेयर इसके करली है, आईज इसके ब्लैक है और फेस जो फेस है इसका चेहरा है बिल्कुल खिला खिला बिल्कुल फ्रेश लग रहा है। तो इस बच्चे के बारे में आपको बताया गया। As the sunshine dance through the through the tree, Meena climb the hill slowly and steadily. अच्छा, जैसे ये जो ये जो सूरज है ऊपर की तरफ आ रहा है और ज्यादा बहुत ज्यादा चमकना स्टार्ट हो रहा है, तो मीना क्या कर रही है, ये जो हिल है उसको बहुत धीरे धीरे बहुत स्लोली स्लोली उस पर चढ़ रही है और स्टडली यानी कि बहुत ध्यान से दे रही है, क्योंकि अगर वो गलती कर देगी तो भाई इंजरी सिर्फ मीना को ही नहीं होगी बल्कि मीना की जो कमर पे, ये जो पीठ पे एक बच्चा है छोटा सा, इसको भी चोट लग सकती है। इसलिए मीना इंश्योर कर रही है कि भाई स्लोली जाऊं, धीरे से जाऊं, देख के जाऊं, सावधानी पूर्वक जाऊं, ताकि ना मुझे इंजरी हो और ना ही छोटे से बच्चे को कोई इंजरी हो, कोई चोट लगे। Meena was happy, the boy was also happy. और जो मीना है वो भी कैसी है, बहुत खुश है, बहुत हैप्पी है। और ये जो बॉय है, ये जो लड़का है जो इसके पीठ पे है, ये भी कैसा है, ये भी बहुत खुश है, ये भी बहुत हैप्पी है। A man in the in the group looked at Meena, he felt sorry for her. अच्छा, एक आदमी मिलता है इनको जो इस ग्रुप में, जिसमें सब, सब लोग हिल के ऊपर जा रहे हैं, किसी होली प्लेस के ऊपर जा रहे हैं, प्लेस के पास जा रहे हैं, मतलब kind of temple, temple you can say, कि वहां पे लोग जो जा रहे हैं, तो वहां पे उन ग्रुप के अंदर एक आदमी होता है जो मीना की तरफ देखता है और उसके लिए सॉरी फील करता है, ओहो बेचारी बच्ची, एक छोटे से बच्चे को भी उसे पीठ पे लेके जा रही है, होता है ना, उसको एक तरह से प्रिटी लुक दे रही है, वो दया देने दिखाने का कोशिश कर रहा है बोल करके कि भाई ये जो छोटी सी बच्ची है कैसे एक छोटे से बच्चे को, खुद भी छोटी है, ज्यादा बड़ी तो है नहीं, ट्वेल्व ईयर ओल्ड की है, और इसने एक बच्चे को कैरी किया हुआ है, तो ये देख के उसे कुछ बोलता है। He said her, my child why are you carrying a boy on your back. इसे क्वेश्चन पूछता है कि बच्चे तुमने ये छोटे से बच्चे को अपने पीठ के ऊपर क्यों बिठा रखा है, जरा बताओ मुझे। तो देखो जैसे आप इस पिक्चर में भी दिख रहा है कि ये जो मीना है, मीना और ये जो अंकल आपको दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं और ये अंकल इससे पूछ रहे हैं कि बच्चे छोटे, मतलब इसको भी ये बच्चे जो बोल रहे हैं इस लड़की को यानी मीना को बोल रहे हैं कि my child why are you carrying a boy on your back, कि तुमने इस लड़के को अपनी पीठ पे क्यों बिठा रखा है, जरा बताओ तो मुझे। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं, don't you feel his load, कि तुम्हें क्या ये भारी नहीं लग रहा, ये जो तुमने अपने पीठ पे बिठाया हुआ है, क्या तुम्हें ये हल भारी नहीं लग रहा, तुम्हें मतलब हो सकता है तुम्हें दर्द कर रहा हो, कि पीठ दर्द कर रहा हो, भारी लग रहा हो, तुम्हें उठाने में परेशानी हो, इस तरह के क्वेश्चन ये से पूछता है। अब देखते हैं जो मीना है वो क्या रिप्लाई करती है। तो मीना कहती है, Meena looked at him in wonder, और जो मीना है उस आदमी की तरफ थोड़ा सरप्राइज होकर के, थोड़ा आश्चर्य होकर के उसकी तरफ देखती है। किसकी तरफ? इस अंकल की तरफ, जो ये पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है, ये जो मैन है इसकी तरफ वो देखती है, थोड़ा सा सरप्राइज होकर, थोड़ा वंडर पोजीशन में होकर देख, देखती है और क्या कहती है वो पढ़ते हैं। She could not understand him, और वो जो अंकल ये पूछ रहे थे, क्वेश्चन जो पूछ रहे थे, पहले तो समझ ही नहीं पाती ये क्वेश्चन मुझसे क्यों पूछ रहे हैं। अभी किसके बारे में पूछ रहे थे? उस छोटे बच्चे के बारे में पूछ रहे थे जो उसके पीठ पे है। Her brother was unable to walk, तो कहती है ये जिसका जो भाई है, यानी जो पीठ पे जो छोटा सा बच्चा है, इसके बारे में आपको बताया जा रहा है कि ये तो छोटा बच्चा है और ये हिली एरिया पे वॉक नहीं कर सकता क्योंकि ये चोट लग सकती है, गिर सकता है। तो यहाँ पे आपको स्टोरी के अंदर मेंशन किया गया ब्रैकेट के अंदर कि her brother was unable to walk, ये जो छोटा बच्चा है ये वॉक नहीं कर सकता, ये चल नहीं सकता, क्योंकि भी ऐसी एरिया में तो सेफ्टी पर हमें ध्यान रखना पड़ता है। अब मीना से, मीना आस्क्ड, और मीना कहती है लोड, ये वजन, मतलब जैसे कोई कहता है ना आपको ये तो आप तो बहुत भारी सामान उठा रखे हो, तो आप कहते हो भारी, जैसे बैग के बारे में भी होता है कि कई बार आपको कहते हैं कि बैग कितना भारी लेके घूम रहे हो, तो आप कहते हैं नहीं नहीं हमारा बैग तो भारी नहीं है। एक्चुअली भारी तो होता है, बट हमें अपनी चीज इतनी प्यारी होती है कि हमें वो लोड लगता ही नहीं है। तो मीना भी ऐसे कहती है, मीना, मीना कहती है लोड यानी वजन, ऑफ कोर्स नॉट, ये जो वजन है बिल्कुल भी वजन नहीं है। He is my brother, और ये कौन है? He is, he is my brother, ये कौन है? मेरा भाई है। तो मेरे भाई को उठाने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, ये मेरे लिए कोई भी लोड या वजन टाइप की कोई प्रॉब्लम नहीं है कि मुझे ये भारी लगे, इसको उठाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही। वैसे ही जैसे आप लोग हो, अगर आपके भी कोई छोटे भाई बहन है, जब आप उसे गोदी में लेते हो तो क्या आपको वो भारी लगता है? तो कहोगे नहीं सर बिल्कुल भी नहीं लगता, बल्कि हमें तो बहुत अच्छा लगता है उसे अपनी गोदी में बिठाना, उसे खिलाना। तो वैसे ये जो मीना है, जो ये पिक्चर में आप देख रहे हो, मीना है जिसने अपने छोटे भाई को उठाया हुआ है, तो इसके लिए भी ये लोड नहीं है, कोई भारी वजनदार चीज नहीं है, बल्कि ये कौन है इसका, ये इसका भाई है, तो इसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखो जब आप ये स्टोरी पढ़ रहे थे तो स्टोरी में तो मेंशन किया गया कि मीना वाज हैप्पी, और मीना क्या है, खुश है। The boy was also happy, कि मीना भी खुश है इसे अपनी पद्दी पे बिठा करके, यानी अपनी पीठ पे बिठा करके। और साथ के साथ ये जो लड़का है, जो मीना का छोटा भाई है, ये भी बहुत खुश है अपनी दीदी के पद्दी पे बैठ करके, और ये दोनों जो हिली, हिली एरिया को जो क्रॉस कर रहे हैं। ठीक है, तो अंकल ने जो पूछा तो इसने जवाब दिया no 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 no, ये मेरे लिए तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लोड तो है ही नहीं, ये कौन है, ये तो मेरा भाई है, He is my brother, ये तो मेरा भाई है, मेरे लिए वजन नहीं है। तो बच्चों ये छोटी सी स्टोरी थी आपके लिए जिसका टाइटल था He is my brother, यानी जिसमें मीना जो है अपने भाई के लिए बारे में बता रही है कि उसका भाई उसके लिए वजन नहीं है, बल्कि वो तो भाई है, और जो चीज हमें प्यारी होती है, भाई उसका बहुत प्यारा है, तो वो अपने भाई से प्यार करती है, तो इसके लिए वो, वो उसके लिए वजन तो है ही नहीं। ठीक है, तो ये तो स्टोरी है। अब स्टोरी के बाद नेक्स्ट जो हम लोग देख लेते हैं वो है न्यू वर्ड, कि इसके अंदर कुछ कुछ वर्ड ऐसे आए थे जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए। तो सबसे फर्स्ट वर्ड जो आपके लिए है वो अंडरस्टैंड। अंडरस्टैंड की मीनिंग होता है समझना। जैसे अब मैं ये समझा रहा हूँ आपको, स्टोरी पढ़ा रहा हूँ, अब आपको कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? आ रहा है तो आप कहोगे yes sir we can understand the story, हम लोग स्टोरी अच्छे से समझ पा रहे हैं। जब आपको नहीं समझ में आता है तो आप लोग क्या कहते हो कि सर नहीं समझ में आ रहा, और कमेंट में लिख करके आप लोग क्या कर सकते हो, अपने क्वेश्चन पूछ सकते हो कि सर इसकी मीनिंग क्या है, हमें क्लियर नहीं हुआ, तो वो सारी चीजें मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। सेकंड वर्ड है इसके ना क्लाइम्ड। क्लाइंब मीन्स होता है चढ़, चढ़ाई करना। जैसे पढ़ाई, जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, तो पढ़ाई करना आपका काम है, तो जो माउंटेनर जो होते हैं, जो माउंटेन वगैरह पे चढ़ते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, क्लाइंब करते हैं, उस पर चढ़ते हैं, किसमें, पहाड़ी वगैरह पे। लेकिन यहाँ पे ये लोग क्या कर रहे हैं, जो हिली एरिया है उस पर क्लाइंब करते हैं, उस पर चढ़ करके ये लोग ऊपर की तरफ जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं, होली प्लेस पे जा रहे हैं। तो होली का मतलब जो वैसे बताओ बच्चों, उसका मतलब होता है पवित्र, और होली प्लेस मीन्स क्या, कोई भी पवित्र प्लेस। जैसे आप कह सकते हो कि भी मंदिर हो गया, मस्जिद हो गया, गुरुद्वारा हो गया, चर्च हो गया, ऐसी जगह जहां हम भगवान को याद करते हैं, वो हमारे लिए क्या है, होली प्लेस है, ठीक है। तो होली मीन्स क्या हुआ, पवित्र। अच्छा, उसके नेक्स्ट वर्ड जो है फोर्थ हमारा, वो है स्लोली। स्लोली मीन्स होता है धीरे। कई बार जब आप लोग कॉरिडोर वगैरह में स्कूल में जब रनिंग करना स्टार्ट कर देते हो तो टीचर, और कई बार मैं भी आपको रोकता हूँ ना, कहता हूँ ना तो स्लोली स्लोली मूव करो, भाग के कोई नहीं जाएगा, कोई रनिंग नहीं करेगा, कैसे जाओगे, बिल्कुल धीरे धीरे जाओ। वो इसलिए कहते हैं ताकि आपको कोई इंजरी ना हो, आप लोग चोट ना खाओ और आपस में आप लोगों की टक्कर ना हो जाए, है ना। तो स्लोली मीन्स क्या है, धीरे से, ठीक है। अच्छा, सॉरी, सॉरी मीन्स जो फिफ्थ वर्ड है, इसका मतलब होता है माफी मांगना एक तरह से, ठीक है। सॉरी मीन्स क्या है, माफी मांगना एक तरह से। और लोड, लोड का मतलब तो वजन होता है, यानी कि कोई भी चीज जिसको कहते हैं ना कि ये लोड हो रहा है सर, मेरे को भारी लग रहा है सर, ये तो काफी वजनदार है। तो लोड का मतलब क्या है, ये कोई भी वजनदार चीज जो कि भारी होती है, ठीक है। अच्छा, तो ये कुछ वर्ड थे जो स्टोरी के अंदर हम लोगों ने पढ़ा। बाकी इसके जो क्वेश्चन आंसर है, ठीक है, वो हम लोग करेंगे इसके सेकंड पार्ट में। फर्स्ट पार्ट में बच्चों हम लोग इतना ही करते हैं। उम्मीद है आपको ये स्टोरी अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर अच्छे से क्लियर हो जाती है तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, अपने दोस्तों में से शेयर कर दिया करो। और हाँ, कुछ बच्चों की कंप्लेन है कि सर आपकी वीडियो आजकल नहीं आ रही है, तो बच्चों आप लोग सुनी रहोगे, मेरी आवाज़ में भी कुछ कुछ चेंजेस हैं, थोड़ी सी तबीयत खराब है, तबीयत ठीक हो लेने दो, फिर उसके बाद आपकी रेगुलर बेसिस पे आपकी सारी वीडियो आ जाएगी। वैसे मैं बता दूं आपको, क्लास थर्ड की मैंने चारों सब्जेक्ट की वीडियो आपके लिए सारी अपलोड कर दी है। मैथ्स के भी जितने भी चैप्टर हैं, यानी फोर्टीन की फोर्टीन चैप्टर की वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। और जो इंग्लिश में अगर मैं बोलूँ, आपकी इंग्लिश की जो Marigold की बुक है, इसकी जो टेन, ये जो सारी सारी जो यूनिट है, नाइन यूनिट तक की जितनी भी स्टोरी एंड पोएम है, ये सब के सब मैंने क्या किया आपके लिए अपलोड कर दिया है। तो वो सारी वीडियो आप एक्सेस कर सकते हो। और इसी तरह हिंदी की भी अपलोडेड है, ईवीएस की भी अपलोडेड है, तो वो सारी चीजें आप देख सकते हो, ठीक है। तो चैनल पे नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। और हाँ, अगर आप लोगों ने मेरा Instagram पे अगर मुझे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लो, और Telegram पे जो मेरा ग्रुप है वहां तो ज्वाइन कर ही लो मुझे, ताकि आपको सारी अपडेट मिल सके, ठीक है। तो अभी के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.